नमस्कार फेंड्स मैं डॉक्टर रनुच इंडिया टीवी ओन्लाइन इंटीवी मीडिया नेटवर्क पे हूँ मैं और आज मैं सेतु निगम पनारस के उस कारेक को देखने के लिए आया हूँ जहां पर काफी दिनों से अवेवस्था फैली है खास करके यहां के जो निवासी हैं उनको ले करके वो क्या है कि उनको घर में परवेश करनी की दिक्कत है अगर यहां पर कोई विद्याले में बच्चों को जाने की दिक्कत है उसका वीजुल मवजूद है कि बच्चे अगर उस विद्याले में परवेश कर रहे हैं तो ऐसा लगता है कि वो पानी और गट फ्लाइयोuin और वही फ्लाइय ओवर इस तरफ शीवफूर और बाबतपूर एर अैयरपोर को लिंक रेगी यह फ्लाइयोवर तो यह फ्लाइयोवर जो बाबतपूर और शीवफूर के तरफ लिंक करती है उसके बीज का स्ट्रेस है जहाँ पे हम लोग खरे हैं और यह वही लोग हैं जिनको आप कैमरा में देख रहे होंगे कि जिनके मकान को तोरा गया और यहाँ पर राजसो विवाग ने पहले कहा था कि आपका मकान इंक्रोच्मेंट में नहीं है लेकिन फिर बाद में वही विवाग कहती है कि आपका मकान इंक्रोच्मेंट में है और फिर आपके मकान को तोर दिया जाता है और उसी विशाय में लेकर के इलोक साइद कोट तक भी गये हैं और वहाँ से इस्टे मिला हुआ है जिस बदोलते कामरुपी हुई है तो मैं इसी विशाय को लेकर के इतनी बड़ी अवयोस्था आप देख सक रहे होंगे कि अगर कोई गारी जा रही है तो लगभग यहाँ पर 7-8-9 इंच पानी जमा हुआ है रोड पर और बड़ी मुस्किल से कोई गारी क्रॉस करती है अब स्कूल के बच्चों को ले लीजिए यहाँ के महिलाओं को ले लीजिए कितनी तकलीफों का सामना करना पर रहा होगा यह आपको पता चुर रहा है तो सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा जिनके मकान को इंक्रोच्मेंट के नाम पर तोरा गया था और बाद में साइद मरम्ती हुई है लेकिन उनको इससे बड़ी परिशाने हुई और इनका नाम और बाकी इनके किये हुए काम के उपर भी बट्टा लगा क्योंकि लोगों का यह कहाना था कि भाई आपने कैसे इंक्रोच कर लिया मेरा केजी से बात करना चाहूँगा कि क्या मामला था और कैसे यह हुआ आपने की नापी करके बोले बार ने की नहीं तर इंक्रोच में लोगों के लाल निसान लगा के लगा दिया और एक बार नहीं दो बार निसान लगा लगा के तोड़ते चले गया है तर दोल कर मैं मानी नियाले मेरे हैं तो सब्सक्राबत बोला के मेरे पेटन देखा हुआ दयाता सभव के लगा के देख्माद मेम सब्सक्राबस दीन लगा जबाता संथrywवाथा इसन रफोर्प सहथी लिए सब्सक्राइब निकलना जोबर हो गया है, मैलाएं बच्छे एक अदम इस स्कूल एक इस मुनी सुनिक करने नाले का पाइब हुआ हुआ है, मुरिस्टार्म के त्याले के दिनों तो पंद रहा है, और यहां पर सुचिय का बहुत प्राचिन मंदिर घुगाजी का, यहां पर अभी सुनिए त्यवारता जो मैडाय में दिला प्रत रहते आती है, विचारी दंदे पाली में जुते ही हैं, उनका कोई सुनवाई नहीं हो रहा है, अभी सामने सुचिया कुचया दसरभ यहां पर होता है, और देखिए कि कोई सुनवाई नहीं लोगों का मकान से हो दिया देखिए रकेश जासवाल जी ने बिल्कुत सही कहा कि आम जन्दा की पिरा तो सरकार को सुननी होती है क्युक्ती सरकार ही जन्दा के हित के लिए काम करती है और सरकार को चुना भी इसलिए जाता है, लेकिन आप जहां तक देख रहे होंगे कि यहां पर सीधे आपको लग होगा कि सरकार और खास करके सिस्टम कान में तेल डाल कर सोया हुआ है एकदम कंबा लोड के सोया हुआ है जो भी आप कहलें जिससे कि जंता की आवाद उन नहीं पहुंच रही हो इस तरह से नेगलेजन्सी है और इस तरह से उनके काम किये हुए पर वादा खिलाफी है क्योंकि वह चुने जाते हैं काम करने के लिए बाकी मैं इस बीच में माननी मुक्ष मंतरी जी का अजय सबी सिर्फ गंदर देशिल पहले आया है तो इन्होंनों क्या नाम है अंजय जी आपको क्या कहना है इस बीचे को लेकर किसी कहने जाए अपना याथा बना आपने रहा जाने के लिए रास्ता नाला बिल्कु सतिग्रस हो गया है नाला बिल्कु सतिग्रस हो गया है बारी सोता है पुरे नाला का पानी तो आपक प्रस्तानी अब बाता है ते अभी खालेवी में यहाँ एक जबना है रहा लगवार्व जाता है अंदर आएंगे और इस में पर हमारे फागजी वंत्री जी अभी जयाश वाय जी तो है कई बार प्रयास किये अब लोग उनके पास गये हमारी सुनी प्रसासाथ के तामने हमारी समस्याओं को रखा लेकिन उनको भी इन लोगों ने नगिया कर दिया मतलब उनकी बातों को भी नेशनल विचारे कही बार आया है हमारे यहां के चुने हुए नेता को विदायक को बहुत पूरी जोर से काम करना पड़ेगा और यमांदाजी से काम करना पड़ेगा और तोरित करवाई करके इस फ्लाइवर को पूरा करना पड़ेगा और जो भी छोटे मोटे डिस्प्यूट्स हैं उन लोगों के बीच में बैठ कर उसको निप्टाना होगा क्योंकि धर्म जैस्वाल जैसे ब्यक्ती कोई दूसरी घटना नहों कि धर्म जैस्वाल की इसी दुकान हुआ करते हैं ती सायद यहाँ पर और वही दुकान आपको में दिखाना चाहूंगा कि यह जो नीले कलर का सटर दिख रहा है वही धर परिवार कारोबार करने के लिए मैं चाहता हूं मंदली जीक्तों संग्यान मिले और शॉरित कारवाई करके इनकी असुविधा को दूर करें और आने वाले भविष्यके के लिए हमारे बनारप्तों खुक्षूरत करें उनकी विद्ध्याले के सामने गेट तूटा हुआ लगा हुआ पानी आपने देखा होगा बच्चों की समस्याइं सुनी होगी इस सब समस्याओं के जद में है सेतु निगम जो की एक ब्रिज निर्मान कर रही है और वो कबीर जनमस्थली से लेकर और सिवपूर तक के जाने क ब्रिज है और बावतपूर एरपोर्ट तक का लिंक रोड है और इसमें एक और इतिहास जुरा हुआ है कि इसी मार्ग पर जिस मार्ग की आप अबे उस्था देख रहे होंगे और इस अबे उस्था में जो बच्चे और महिलाएं खास करके स्कूल जाने वाले बच्चे कित रम्यान ही रसोई कहा जाता है कि रसोई बनाते बनाते ही उनके मन में ख्याल आया कि कासी की परिकर्मा की जाए तो इसी मार्ग से सीता मेया ने अंतरगरी की परिकर्मा की थी और उस का लहरतारा के पास जाकर के सिवपूर के पास जाकर के उस परिकर्मा का अंत होता है तो अपना इतिहास भी बर्तमान भी और हमारे स्कूल में जाने वाले बच्चे जो भविश्य हैं उनको भी सुक्षा, सिक्षाची मिले, सुरक्षा मिले और वो देश के लिए काम आ सकें झाति से छो चनल में तो कि वालत्त आ पालत्त वे तो में पहार दंड़ detect को के लिए कृते से और जर अन्में के तो बोड़ावा कंशी से वाल कrire कर दो सटेर के लिए स Biraz sebagai power comes from, बद्बू आ रहा है इसमें कोई दूस देगा तो तब तक ये सरफीक होगा दो पानी या घरा हुआ है सब चर्ड उन गया है बद्बू भी इतनी आरी है फिर विमारी भी इतनी होगी सब तक ये साफ हो जाएगा यही वो विद्द्दाले है पिर्श मुहीनी पीध्द्दाले और जिस बुद्द्द्दाले के बच्चे अपने प्रार्शां में प्राष् üzerine रहत है लेकring आप यह समस्या जिस समस्या से जूजता हुआ यह बिद्द्द की समस्या में क्या स्कूल के आस-पास की समस्याह अं और अब लोग इसको लेकर जूज रहे हैं? यह सुधर भी नहीं रहा है, हम लोग बहुत परिशान हैं अच्छा, बर्शाब भी मर जाती है, तो यह फ्लाइ ओवर के निर्मान के बाद ही यह समस्या चुरू हुई है तो आप क्या चाहती है? अरे हम चाहते हैं कि सुधरे मेरे बच्ची अच्छे से आए, स्वास्त रहें गिरें ना, हम लोग भी काईदे से मांसी की रूप से अच्छे से पहा है एक टेंशन बरावे बच्चा गिर न जाए, गिर न जाए, यह बना हुआ है पेफलाई उबर के काम जल्दी से जल्दी पूरा हो, रोड की सफाई हो, बिल्कुल यह चाहा रहे हैं, कोई चमतकार हो जाए कि रातो रात बन जाए इसी बहुत बहुत धन्यवाद है मैं सुधा उपाध्या, प्रिंसिपल, कृष्ण मोहिने विद्या मंदिर, उच्चेतर माधिमेक विद्याले, लहरतारा वाराण सी सर, स्कूल के बाहर जो पूल निर्माण का कारे चल रहा है, इस कारे को लगभग दो साल होने जा रहे हैं परन्तु अभी तक पूल का कंस्ट्रक्शन तो नहीं हुआ, उसके साथ साथ नाला भी ब्लॉक हो चुका है बाहर का जिसे हमारे विद्याले में पढ़ने वाले लगभग एक हजार विद्यार थी हैं, जिनको सुविधा का सामना करना पड़ा नाला भ्लॉक होने से पूरा पानी केंपस में भड़ जाता है और गेट नहीं है, बाउंडरी बनी हुई है, वहाँ पे अतिक्रमण में तोड़ दिया गया है इधर का और बाउंडरी नहीं होने के वज़ा से कभी पागल, कभी कुटे, कभी गाय, इस तरह के जानवर यहां प्रवेश कर लिते हैं, जिससे की हर समय यह डर बना रहता है कि बच्चों के साथ कोई अप्रिय घटना ना घटे इसकी सूचना हम लोगों ने शुरुवात में ही, जब हमारी बाउंडरी टूट गई, उसके बाद से हम लोगों ने बाउंडरी बनने के लिए इसकी सूचना जिला धिकारी, जिला विद्याले नेरिक शक, बेसिक सुख्षा धिकारी, ASTM, ठाने, सब जला हम लोगों ने परंतु कुछ हुआ नहीं, और जब से ये बाहर का शीवर की पाइप डालने के लिए सेतु निगम ने बाहर नाला को ब्लॉग कर दिया, एक गड़ा खो दिया, जिसे कि जो नाला का पानी पहले जाता था, वो ब्लॉग कर देने से समस्या और भी ज़्यादा बढ़ गई है केंपस में पानी बारिश होने से या नाले का पानी केंपस में आ जाता है और उसे बच्चों को आने जाने में बहुत दिक्कत होती है, एक बच्चा गीर गया और हमेशा यही डर बना रहता है कि हम बच्चे के साथ कोई अपरी अगटना घट जाएगी उस परिस्थितियों में हम क्या करें, स्कूल को हम बंद नहीं कर सकते क्योंकि किसी सक्षम अधिकारी का हमें जब तक आदेश नहीं मिलेगा, हम बंद नहीं कर सकते, अभिवावकों का रोश, उनकी शिकायते, बच्चों की परिशानिया, यहां तक हमारे स्टाप की परिशानिया, यह सब को हम जेल रहे हैं अगर इस संदर्व में नाले का कारेया जल्दी हो जाए तो बहुत ही कृपा होगे धन्यवाद नमस्कार फिर्ट्रेंस मैं डॉक्टर लेनुज इंडिया टीवी ओंलाइन इन टीवी मीडिया नेटवर्क पे हूँ है और आज में बनारस ही नहीं पूरे उत्तर प्रदेश ही नहीं पूरे भारत वर्स में एक ऐसी सक्सियत से बात करना चाह रहा हूँ कि जो अपने आप में एक गौरो के पल जी चुके हैं और भारत मा भारत भारती की बड़ी सेवा की है राय अजय कुमार जो 1971 में फाइटर पाइलेट भी रहे मेडल भी इनको मिला और आज ये बनारस में रहते हैं और बनारस में एक स्कूल की मैनेजमेंट इनके जिम्में है कृष्णा महिनी बिद्यामंदिर इनको एक कृष्णा महिनी विद्धा मंदिर जो है इनकी माता जी की नाम है इनको अमला जी भी कहते थे और ए अमला जी भी एतिहासिक नाम है ए अमला जी नाम देने में गुरू रबिंद ना टैगोर जो सांती निकेतन और पूरे भारत नहीं पूरे विश्व के गुरू कहे जाते हैं उन्हों नहीं दिया था और अमला जी इंद्रा जी की रूम में ठुआ करती थी बेस्ट फ्रेंड थी और उनके साथ बढ़ी लिखी थी तो यह एतिहासिक स्कूल और उसी स्कूल के भी सह में मैं राय अजे कुमार जी से बात करूँगा जिस स्कूल के इस्टेबलिश्मेंट 1971 में हुई और उसके साथ कुछ ऐसी बेवधान आई है कि वो एतिहासिक स्कूल वैसे महान विभूतियों को द्वारा बनाया हुआ है स्कूल के उपर आज एक गरहन दिखाई दे रहा है तो मैं आज इन ही से पूछना चाहता हूं कि क्या उसी स्कूल के सामने दिक्कत आ रही है और उसका समाधान कैसे निकाला जाएगा स्कूल में वैसे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती थी क्योंकि एक अच्छा स्कूल है जाना बाला स्कूल है और हमारे हर विभाग के लोग एक गौराल्वित महसूस करते थे हमारा स्कूल दिखाने में कारिक्रम शुरू हुआ तब से ही कुछ ना कुछ दिक्कते आने लगी क्योंकि इस रोड पर फ्लाइ ओवर बन रहा है इसलिए रोड का चौड़ी करण हो रहा था जो कि बड़े आराब से किया जा सकता था अगर डिपार्टमेंट के सभी लोग आसपास रहने वाले लोगों के साथ बिल जुल कर इसकी विवस्था करते बगर थोड़ा अलफॉर्चुनेट है कि हर अफसर अपने लेवल पर अपने कोई सबसे बड़ा सबस्था है और अपने बलबाली करता है इस विद्याले का चौड़ी करण में एक भाग आ रहा था और हम लोगों ले इसको एक्सेप्ट किया और कहा कि आप अगर क्लियर हमको बता दे कि के फुट विद्याले को सबस्था करके पीछे हट रहा है तो हम अपना विवस्था करके हट जाएं जबकि ये बीटिंग्स चलती रही बगर बिगएर किसी की सुने बिगएर बुल्डोजर लगा करके स्कूल की दिवाल गिरा दी गई गिरा देने से क्या हुआ लौसों से हजार बच्चे स्कूल में पढ़ते हैं चार साल की उबर से दस्वी क्लास सोला सत्रा साल तक के बच्चे हैं पूरे स्कूल में कुत्ते, साण, गाय भैस और रात को शराप पी कर लोग उठने बैटने लगे और सड़क क्योंकि थोड़ी उची हो गई है और वारिश का मौसम है तो पूरे स्कूल में पाली भर जा रहा है इसकी वीडियो बला बला के हम ले मुख्यमत्री के पोर्टल पर और सभी ऑफिसर्स को भेजा बगर इस वीचे में कुछ नहीं हो पा रहा है जबकि पहले सीवर डालना चाहिए था और आस पास पे जो पाली जुटता उसको निकालने की विवस्ता करनी चाहिए थी वगर ऐसा कुछ नहीं हुआ अगर आज विद्याले में कोई चोटा बच्चा के डैप हो जाता है या पाली में गिर जाता है या कोई कुटता काट लेता है तो इसके लिए पूरी तरह से विवस्तापक को ही जिम्मेदार बाला जाएगा जो की बहुत ही गलत हुआ है और आज तक सारी कोशिश कर लेने के बाद भी आज तक कुछ नहीं हो रहा है आप क्या चाहते हैं अभी कैसा क्या हो चाहते हैं कि सबसे पहले तो सीवर डाल करके स्कूल से पाली रिकालने की विवस्ता और जो हमारी बाउडरी वाल गिरा दी गई है उसको बनाने की विवस्ता प्रसाशत तुरत करें उसके जो भी डिफिकल्टी आ रही है उसको एड्मिनिस्ट्रेशन चाहें तो सब कुछ सॉल्व कर सकता है वगर किसी ने उस पर एक कोई स्टे ले लिया है उसका उसका बहला करके हमें जो है बाउडरी वाल बनाने नहीं दिया जा रहा है और लब लाने से हमारा स्कूल पूरी तरह से असुरक्षित हो गया है धन्यवा सर सर राय जै कुमार जी का ये कहना है कि हमारे विद्याले में जो हजार बच्चे परते हैं उन परिवार के बच्चे हैं जिन मिडिल क्लास फैमली से हैं और वैसे जिवार की आर्थिक इस्थी कोविड में अच्छी नहीं रही है और इसकूल उनको पूरी मदद करती है तो आज इसकूल जो है ओ कबीर जन्मस्थान के बिलकुल करीब है और एक एतिहासिक स्कूल है उस स्कूल को बचाने की जिमवारी सिर्फ राय जै कुमार की ही नहीं है प्रवंधक पूरे बनारस और पूरे उत्तरप्रदेश के लोगों की भी है तो इसमें अगर सरकार और सरकार के ब्योस्थापक और मिशनरी और उनके सिस्टम कोडिनेट करके काम करे तो इस समस्या का हल बहुत ही जल और अच्छे तरीके से निकाला जा सकता है इंडिया टी और खास करके आई हुई समस्याएं जो एक बहुत छोटी छोटी समस्याएं है वो इसकूल के सामने जो आई है वो बच्चों के जीवन से समंदित भी है रिस्क फैक्टर भी है और उनकी पढ़ाई के उपर बाधा भी है तो इन सब को दूर करने की कोशिश करे इसको उमीद उमीद करते हैं इंडिया टीबी ओनलाइन की ये समस्याँ जल्द दूर होंगी और वहां के बच्चों की पढ़ाई सुचारू, सुवेवस्थित और वो हमारे भारत और उत्तरप्रदेस के गौरों बनेंगे नमस्कार डॉक्टर अनुश्रमा की तरफ से